नमस्कार मी तोरल आनितुमी पगता है तदकाल निंस लाइव मिस्टर काशिफ चा रिपोर्ट अनुसार नापपुर मदे गिल्या वर्ष भरापा सुन राज्या मदे लॉगडाउं गूशित करने ताला ताम अदे सलुन्वा व्यूटी पालर व्यावसाई का अनुवर सातत तने निर्बन लाग लगेले शातनाजे एक तरफी धोरना सलुन्वा व्यूटी पालर व्यावसाई भरडला जाता है ताम उले नाभीक युवा शक्ती महाराष्ट्र वो पालर असोशियन चे पदा दिकारी बे मुदत उपोशनाला बसले आहे अशिमायती संगटने चे अधेक्षा अमोल तडखंडे प्रदेक्षा चित्मिस प्रभीन सोधरी याननी दिली नाभीक संगटनानी वेड़ो वेड़ी केलेला पत्रवेवाराची महाराष्ट्र सासनानी कुटलाई दखल घेतली नाहे ताम उले राज्जा सरुन वा भ्यूटी पालर जावसाई काम मदे असंतो श्रिर्मान खालेला हे आपला वीविद्ध मागना सटी बुट्टी मोरी एते संगटने चे पदादीकारी उपोशनाला बस ले आ हे मी रिता कुटे ब्यूटी पालर जावसाईशन चे सच्चु आमचे मागना इते हमी माणलेला हे आमचे ब्यूटी पालर जावसाईशन चे अद्धेक्षा शुबांगी निस्ताने आ हे तसस नहीं का नाभी किवाशक्ती महाराश का सलुन ब्यूटी पालर जावसाईशन चे प्रदेश अद्धेक्षा मोल बहुत अर्खंडे आज चार दिवस जाले उपशनाला बस देले आ हे यामदे प्रशाशन आने आता परंता कुटली दखल घितलीली नाई आ हे त्या मोडे आमी आज या उपशनाचा मद्धे मा तून आँचा मागनेया तुमचा परंता फोज़ोनेयाचा प्रेतन करेता हो आमचे एकस मागनिया है कि आमचे या करा मागनिया है त्या मागनिया है कि एकई मागनियी सद्य नसल हो तरी सुध्धा तुम्हे आमचे या मागनिया करीता प्रेत्न करावे आणि जी पहली मागनिया है आमचे कि या कोरोना चा काड़ा मदे तुम्हे आमाला तीन तास चार तास दसे सर्व दुकान ओपन करन्या साथी परवांगी दिलीलिया है। तास दसे सर्व दुकान ओपन करन्या साथी परवांगी दिलीलिया है। आए सबसे पहले वो जानते है। अमोल फर जानना चाहेंगे वो 11 जो मांगे आपकी है वो क्या क्या है। जो सलून और ब्यूटी पारलर जो वेवसाय है जो महारास्टे में ही महारास्टे के सरकार ने बन करके रखा है। सलून और ब्यूटी पारलर वेवसाय कोई बन किया जाता है। तो सबसे पहली मांगे कि हमारे जो सलून वेवसाय और ब्यूटी पारलर वेवसाय को जल से जल इन्होंने शुरू करना चाहिए। दूसरी माग है जो हमारे सलून वेवसाय के जिन्होंने आत्मात्य किये 27 सलून वेवसाय का ने हमारे आत्मात्य किये तो उनको आज तक के सरकर ने ना किसी मंत्री ने ना किसी उनके आमदर ने जाके कभी उनको पूछा होंगा कि क्या हुआ कैसे हुआ तो उनको भी आर्थ किसी भी तरीके से उनका ना तो आज तक के पूछा गया है उनकी ना कोई दखल ली गई ऐसा कुछ भी आज तक के सरकर के माद्यम से हुआ नहीं है दूख की बात है आज हमारा जो सलून व्यवसाय है वो पूरी तरीके से महारास्ट में जिन्होंने लाखो रुपे लगा के अपना बिजनेस शुरू किया था वो आज खतम होने जा रहा है सरकर ने इस ओर ध्यान देना चाहिए सरकर ने इन लोगों को आर्थिक पैकेज व्यवसाय के लिए घुशित करना चाहिए और सबसे बड़ी महांग है हमारी कि यह सब आर्थिक पैकेज आप देने किस तरी किस यह उजना से देने वाले हो आज हमको अगर असंगतित कामगर का दर्जा अगर मिल गया रहता तो यह जो प्राब्लम थी वह सा लोगे रहती है आज इन असंगतित अभी देड़ अजार दोवाजार रुपे जो महिना आ रहा है तो घर में पढ़ते रहते हैं सबसे बड़ी दुख की बात है कि यह कोरोना का सबसे बड़ा डर हम लोगों को है आज हमारा सोचल डिस्टेंसिंग खटम होता है फेस के पास जाके काम करना पड़ता है सरकार ने हम लोगों को समझना चाहिए हमारे वेवसाय को समझना चाहिए आज ऐसा हो रहा है कि बहुत बहुत या एक साल से जो शेविंग का जो काम था वह आज खतम हो गया है क्य किसी भी मंत्री सामने एक सब्सक्राइब कि अच्छे गिल्ये कुछ बोला हूँगा तो बहुत बड़ी बात हो कुछ बोलते नहीं कुछ नहीं है तो हमें तो आंशन करना ही पड़ेगा आगे हमारे सलून व्योसा को साइट साल के उपर में जो विचारे घर में पड़े हैं उनकी किसी भी तरह की कि कोई निए उनको महिना देना चाहिए तो यह जो सलून व्योसा है एक किस तरीके से बचाना चाहिए ना किसी भी एक साल में किसी भी संकटंग के पदा दिकाती से इन्होंने चर्चा कि है कि हम हमारी सुन तो लो कम से कम यह सुनने के लिए भी तैयार हुए तो आप बताईए मेरे लिए क पिछले दो साल से सबसे ज्यादा इंपक्ट आपके इस बिजनस पड़ाई सलून वर्जाइब कैसे कैसे मतलब गौवर्मेंट ने कुछ पर्मीशन वगेरा दिये आपको क्या कम से कम एक एक शक्स की आप सर्विस दे सकते हो कम से कम एक शक्स को यह उन्होंने तो प्रोटोका है है तसके हो और डाय कर सकते हो दो कैम नहीं कर सकते river बाकिन रिलेटेट तो कांकर सक्ते ना तो इस कंडिशन पर वियुऺसा शुरू किया था अब क्या हो गया कि कि इसकंड सब करने के इसमें उन्होंने इक इतने भी इस्टेक्शन लगाने थे वह तो लागा लिए अब इससे जो यह इस्ट्रिक्शन से हमारा व्यवसा तो खत्म हो गया ना एक घुमा फिरा के अगर बात आएंगी ना तो बात यहीं आएंगी कि सरकार को पता ही नहीं यह सलुन व्यवसा किस तरीक अब दूसरी बात देख लिए एक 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 जामपल बता करें जिल्ला अत्मा यह तो आप यह तो गॉवर्मेंट को सबसे बड़ी वादी सलून और बाकी के व्यवसाइक है अब होता क्या था जो बड़े-बड़े व्यवसाइक है अभी इत्वारा ले लो या बड़े-बड़े प्रजिस्टान है या कंपनीज ले वो संडे की दिन ओफ लगती थी नु लोगडाउन हटेंगा उसमें तो सलून वेर्साइक को कुछ इसमें प्रोटोकॉल में कुछ छूट दी गई है तो बोलता हूं कि अगर सरकार को इतने लगता है कि हाँ ठीक है हम वो तो कहते हैं कि हम स्प्रेडर निया सूपर स्प्रेडर है कोरोना ऐसे हो बूलते हैं ठीक है आम भी देखते हैं कि हम इसलर द alma में पुलेंगा खें मेरी हें टेस्ट हो चूंकी है हम भी दिगरेंगे मिरी अ ऀबीछाफ मंशराद चूकी है लेकिन यह सुरक्षा करते हैं खुद की इसलिए बचे इनको सबको पता है कि किस तरीके से सुरक्षा करनी चाहिए तो बचे इनमें गाइडलाइन जो भी देंगे हम तो मानती है सरकर में सरकर को थोड़ा सा कुछ अच्छा कुछ पॉजिटिव भी इस को जी कि हम फेस फोर मे और इन लोगों को रिलिफ मिल लिए जैसे के नाकपूर शहर में कई संगटन है जैसे के नाकपूर चेमबर ऑफ कॉमर्स और दिगर संगटन है यह लोग आखीर सड़क पर क्यों नहीं आते हैं कई हमने ऐसे केसेस देखे जिसमें पुलीस वाले आते हैं अगर से वो दुका तो उन्होंने बंद रखना चाहिए मैं इस इस पर मानता हूं किसी तरीके से था लेकिन अगर आपके उपर में दिक्कत है तो जिस तरीके से हमने स्टेप ले उन्होंने भी स्टेप और जो भी ट्रेड यूनियन है उन्होंने भी लेना चाहिए था पर नहीं आ सकते तो उस तो इस वज़े से उनको लग रहा है कि आज अपन यह सब लेंगे तो यह सब सोच रहे हो लो यह भी एक कारण है कि वह नहीं आ रहे हैं लेकिन अभी उनके भी हक्टी लड़ाई हैं चल नहीं हिए रोड पर लेकिन अभी वह आएंगे वो भी आएंगे, उनसे भी बात हो रही है, कि वो भी वाले उन्होंने मुझे फोन करके बुलाएं कि अमोल जी आप बहुत बड़ा डिसीजन ले चुके और आगे बढ़ चुके हैं, लेकिन वो भी आने वाले, कुछ दिनों में वो भी आएंगे, अगर यह 28-29 तक कि किसी भी करने के लिए हम चाहेंगे आप इस वीडियो को लाइक करे, शेयर करे, कमेंट करे, बहुत बश्शुक्री आप सभी का, शुभांगी, शुभांगी निस्ताने, इस लॉक्टाउन काल का सलून वालो पे क्या इफेक्ट पड़ा, वो तो हमें अमोल सर ने बताया, ड्यूटी तो लेडिस, सभी ने अपने वेवसाय पे लोन लिया है, और किसी ने अपने बच्चों के एजुकेशन के लिया है, तो किसी ने वेवसाय के लिया है, तो किसी ने बेटियों को अपने फ्यूचर में आगे बढ़ने के लिया है, सब कोई ना कोई प्रॉब्लम है, और लॉक तो हमारा एक चाहिना एक शासन से कि हमारे तरफ धान दे ब्यूटी पालर वे उसके तरफ धान दे काफी ऐसे वैसाइब होते हैं ब्यूटी पालर वा सलून में जो के उनका रूम रेंड पे होता है नाधपुर शहर में आज किल कम से कम यहां यहा बह永ова 220 अधर्व हमारी हुआ नहीं है यह बहने और और कुलार और चल्रूज्ट और कोई-कोई यह ऐसे हैं कि जिनके सब्क्राइब क이 लागडाउन का एंफेक्ट ऐसा पड़ा है कि सभी तरीके से हमारे शॉप मा टोटली बंध है और पैसा किराय भी चालू है इलेक्टरिक बिल भी चालू है बच्चों के फीज है बाकि जो लोन लिये ते शॉप के लिए वो भी चालू है लेकिन हमारा व्योसाइश सिर्बन है एक जीन से जो उनलॉक फेस्वन शुरू होने वाला है तो आप लोगों को कुछ इस प्रॉपकॉल में कुछ छूड़ दी गई है नहीं ना हमारे को ऐसा कुछ लीड आई नहीं है अब तक कि सरकार किन मद्दम से अभी 24 मैं से अमोल तर्खंडे जी उपोशन पे हैं जी तो हम इसमा के लिए सपोर्ड भी कर रहे हैं नाभी जिवा शक्ति नाकपुर जिला अध्या गुलाब दिलिए तो आगे भी अभी हमने जो नया क्राइटेरिया देखा अनलॉक फेस्वन तो उसमें सलून और ब्यूटिपलर दोनों को भी परमिशन नहीं है सर बंद करने के पह घर किरा है घर बाड़ा है दुकान बड़ा एलेक्टिक बील है और कुछ हमारी जो समाज बंदों के उपर जो लोन है उनको फोस करते ही करते है तो कहां से बरे कैसी अपनी प्रतिकाय विक्त करें हो तो हमारा ही गवर्मेंट से यह हमारी रिक्वेस्ट है कि नहीं कुछ तो आं अंहीं है रेन को द्हां को दिया और दुकान खळल lli का कुछ परृमिशन दीजा कुछ लेडिश पालर होसंगें जो घो पना अंहीं अपना गुजर्णा करके अपना कुछ कैसा कमा करके निंदी घर मेगाते है उनका श्तितिय हुनको करे भान द्यान दिया जा यह है ज माइब माइब